Hey guys, welcome back to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं equilibrium level of income and employment की। तो इसके अंदर क्या होने वाला है, चलिए शुरू करते हैं।
तो स्टूडेंट सबसे पहले समझते हैं कि इक्विलिब्रियम क्या होता है। तो first word the equilibrium. Equilibrium का मतलब होता है स्टूडेंट्स इक्वल। स्टूडेंट्स क्या होता है इक्विलिब्रियम का मतलब? Equal. Equal means what? Equal means मतलब एक ऐसी स्टेज, एक ऐसी स्टेज या एक ऐसा, एक ऐसी, अ, लेवल जिस लेवल पे आप क्या कर रहे हैं, आप उस लेवल को बदलना नहीं चाह रहे, आप उसी लेवल पे रहना चाह रहे हैं, उस लेवल पे आपको हायर सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम। बट जब हम बात कर रहे हैं macroeconomics की, तो macroeconomics में इक्विलिब्रियम लेवल जब हम बात कर रहे हैं तो macroeconomics ये बोलता है equilibrium level of income and output, यानी कि वो equilibrium level of income and output को अलग-अलग नज़रिए से नहीं देखता, वो equilibrium level of income, employment and production वो सबको एक ही मानता है। तो हम इसको ऐसा बोल सकते हैं कि इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ प्रोडक्शन या income is always equals to equilibrium level of level of production, और equilibrium level of production is equals to equilibrium level of level of employment, या फिर इन शॉर्ट हम कह सकते हैं y is equals to O मतलब production is equals to N मतलब लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट। तो इस चीज को समझने के लिए, इस पूरी बात को समझने के लिए, इस पूरी बात को समझने के लिए डॉक्टर जे एम केन्स ने एक थ्योरी दी जिसके, जिसके अंदर उन्होंने समझाया equilibrium level of income and production. उन्होंने इसके लिए दो थ्योरीज दी, उसी थ्योरीज के ऊपर ये पूरा चैप्टर डिपेंड करता है। और यहाँ पर उन्होंने जो दो, दो थ्योरीज के बारे में बात करी है, पहली है aggregate demand and aggregate supply approach, जिसको हम लोग A D equals to A S approach कहते हैं, और दूसरा सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट अप्रोच, जिसमें हम लोग S equals to I approach कहते हैं। तो आइए अब हम समझेंगे कि aggregate demand and aggregate supply approach क्या होता है। तो स्टूडेंट्स अकॉर्डिंग टू केन्स जो इक्विलिब्रियम लेवल है उसकी पहली अप्रोच है aggregate demand is equals to aggregate supply. जहाँ पर aggregate demand इक्वल होता है aggregate Supply के, उस लेवल को बोलते हैं equilibrium level of income and output. जहाँ पर aggregate demand इक्वल होता है aggregate Supply के। बट इससे पहले वीडियो में हम डिस्कशन कर चुके हैं aggregate demand is equals to C plus I और aggregate supply is equals to C plus S. तो अगर हम aggregate demand की जगह में रखें सी प्लस आई और aggregate Supply की जगह में रखें सी प्लस एस, तो सी से सी कैंसिल आउट हो जाएगा और I equal हो जाएगा किसके, एस के, या फिर हम बोल सकते हैं saving is equals to investment. तो ऐसे इक्विलिब्रियम को सेविंग इक्वल्स टू इन्वेस्टमेंट करके भी समझा जा सकता है। आइए इसको एक टेबल के माध्यम से समझते हैं। इनकम, जैसा कि हमने पहले भी बात कर रखी है, ऐसे टेबल हमने पहले भी बनाई हुई है। यहाँ पे हमने ज़ीरो रखा था, यहाँ पे हमने हंड्रेड रखा था, फिर टू हंड्रेड, फिर थ्री हंड्रेड, फिर फोर हंड्रेड, फिर फाइव हंड्रेड, फिर सिक्स हंड्रेड। और कंजम्पशन जिसको सी बोलते हैं उसको हमने सबसे पहले फोर्टी रखा था और फिर वन ट्वेंटी और फिर उसके बाद दो सौ, फिर उसके बाद दो सौ अस्सी, फिर उसके बाद तीन सौ साठ, फिर उसके बाद चार सौ चालीस, फिर आठ चार बारह, पाँच सौ बीस। इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कांस्टेंट था क्योंकि हम लोग लेते थे ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट, तो हमने यहाँ पे फोर्टी रखा हुआ था। अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले आप वो जाके देखें तो आपको ज़्यादा क्लैरिफाई होगा। सेविंग्स में पहले था माइनस फोर्टी और फिर था माइनस ट्वेंटी, फिर था ज़ीरो, फिर था आपका ट्वेंटी, फिर फोर्टी, फिर सिक्सटी, फिर एटी। और aggregate Supply की बात करें जो कि इक्वल होता है इनकम के बराबर, तो zero and then hundred and two hundred, three hundred, four, five hundred and six hundred. Aggregate demand की बात करें तो वो होता है आपका, जैसा कि समझाया गया था अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने बोला था, सी प्लस आई और aggregate supply C plus S. आप चाहो तो कैलकुलेट कर सकते हो, इसको एस बोलते हैं, इसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, इसको कंजम्पशन बोलते हैं। और सेविंग क्या होता है? सेविंग होता है जो भी इनकम में से कंजम्पशन को माइनस करके बच जाता है वो सेविंग होता है। अ, जब हम aggregate demand की बात करें तो होता है सी प्लस आई, जो कि है consumption plus investment forty plus forty eighty, and then उसके बाद आपका वन सिक्सटी, फिर उसके बाद आपका आठ छः चौदह दो सौ चालीस, फिर उसके बाद तीन सौ बीस, फिर उसके बाद आपका चार सौ, फिर उसके बाद आपका हो जाएगा ये 440, 480 और 560। I hope कि आपको ये टेबल समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर जब हम लोग बात कर रहे हैं aggregate demand और aggregate Supply के इक्वल की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला वो लेवल है जहाँ पर aggregate demand और aggregate Supply बोथ क्या है, इक्वल है। तो इस लेवल को बोलेंगे इक्विलिब्रियम लेवल। और इसी लेवल पे आप देखेंगे इन्वेस्टमेंट और सेविंग बोथ आर इक्वल, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, इक्विलिब्रियम लेवल। तो ये है इसका शेड्यूल स्टूडेंट्स। आइए हम इसको समझते हैं एक ग्राफ के माध्यम से, कैसे इसका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन होता है। तो सबसे पहले ये हो जाएगी एक्स एक्सिस, बड़ी टेढ़ी बन रही है लाइन, ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस और यहाँ पे ओरिजिन। जैसे कि आपको पहले से ही बताया हुआ है कि जो इनकम का लेवल है यानी कि aggregate Supply या फिर इनकम जो कि बहुत इक्वल होते हैं वो 45 डिग्री पे जाते हैं। अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखी है तो आप वो देखें पहले। और aggregate demand जो होता है वो थोड़ा सा ऊपर से बनता है और ऐसे करके वो उसके नीचे जाता है aggregate demand, जो कि है सी प्लस आई। तो इस पॉइंट को हम लोग बोलेंगे equilibrium level of income and output. X axis यहाँ पे क्या दिखा रहा है, यहाँ पे एक्स एक्सिस दिखा रहा है इनकम और वाई एक्सिस दिखा रहा है aggregate demand और aggregate Supply. तो स्टूडेंट्स अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है तो ग्राफिकल प्रेजेंटेशन वहाँ पे ज़्यादा क्लैरिफाई कर रखा है, aggregate demand और aggregate Supply क्यों इस तरह की लाइनें बनती हैं वो बताया हुआ है, तो आप पहले उस वीडियो को देख, देख लीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि aggregate demand and aggregate supply both are equal level जहाँ पे काट रहे हैं। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? तो देखिए पहले aggregate demand स्टार्टिंग पे 80 था और ये ज़ीरो था, इसलिए पहले ये ज़ीरो से स्टार्ट हुआ, फिर और aggregate demand 80 से स्टार्ट हुआ। लेकिन एक लेवल के बाद जब ये क्रॉस कर जाते हैं तो उसके बाद aggregate demand जो है aggregate Supply से कम हो गया, तो इसलिए वो उसके नीचे आ जाता है। ठीक है, अब समझते हैं सप्लाई एंड इन्वेस्टमेंट अप्रोच का ग्राफ कैसे बनेगा। बहुत इजी है।
ये हो गया एक्स एक्सिस। चूंकि ये नेगेटिव बनता है तो हम नीचे की तरफ बनाएंगे, सेविंग्स नेगेटिव से स्टार्ट होती है। ये ओरिजिन है, ये वाई एक्सिस है। इस लाइन पे हम शो करेंगे सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट, और सेविंग्स स्टार्ट होती है स्टूडेंट्स बहुत नीचे से और इन्वेस्टमेंट थोड़ा ऊपर से, बट ये कांस्टेंट रहती है, यानी कि पैरेलल रहती है एक्स एक्सिस के इन्वेस्टमेंट इनकम के पैरेलल रहती है। क्यों रहती है? क्योंकि हम लोग ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट की यहाँ पे बात कर रहे हैं। और सेविंग्स थोड़ा सा नीचे से शुरू होती है और ये इस तरह से इसको ऊपर को काट, तो ये है आपका सेविंग। तो जिस लेवल पे, जिस पॉइंट में एक दूसरे को काटेंगे उसी पॉइंट को बोलेंगे equilibrium level of income and output. अगर हम इनको दोनों को एक ही ग्राफ में दिखाएं तो उसको किस प्रकार से दिखाएंगे? अगर हम एक ही ग्राफ में दिखाएं तो किस प्रकार से दिखाएंगे? तो ऐसे, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ये ओरिजिन हो गया, जो कि सबसे पहले आप इनकम का लेवल दिखा दीजिए। Aggregate supply is equals to Y income, जो कि बनेगा एकदम 45 डिग्री पे। और फिर हम लोग थोड़ा सा ऊपर से दिखाएंगे, यहाँ पर से दिखाएंगे इन्वेस्टमेंट को, जो कि है 40 इन्वेस्टमेंट, और इसी का लगभग डबल से हम लोग दिखाएंगे aggregate demand, aggregate demand जो कि बढ़ता है सी प्लस आई। और जब हम बात कर रहे हैं सेविंग्स की, तो आपने इस बात का ध्यान रखना है कि इस लेवल को बोलेंगे ऑटोनोमस कंजम्पशन भी बोलेंगे, क्योंकि वो भी 40 है। तो ये लेवल और ये लेवल बराबर होना चाहिए। यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे, पर ध्यान रखिएगा कि इस पॉइंट को और इस पॉइंट को आपने मैच करना है यहाँ पर। तो आपका ये दोनों लेवल आपके मैच होने चाहिए।
तो ये हो गया आपका सेविंग। इन दोनों पॉइंट्स को बोलेंगे इक्विलिब्रियम लेवल। आई होप कि आपको इसका ग्राफ, इसका शेड्यूल समझ में आ गया होगा। तो स्टूडेंट होप that कि आपको equilibrium level of income and output समझ में आ गया होगा। जहां पर aggregate demand और aggregate Supply बोथ इक्वल है, दोनों 400 पे हैं, और जहां पर एस और आई दोनों ही इक्वल है 40 40 पे, इस लेवल को क्या बोलेंगे? इक्विलिब्रियम लेवल बोलेंगे। पर इसका क्या, जो इसके ऊपर है और जो इसके नीचे है, जिसके ऊपर का लेवल है उसमें आप देख सकते हैं aggregate demand जो है वो aggregate Supply के कंपैरिजन पे ज़्यादा है। तो इन that case हम क्या बोलेंगे? Aggregate demand is greater than here aggregate Supply. तो इस केस में हम लोग क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे? एक्सेस डिमांड। और जो इसके नीचे का लेवल है जहां पर aggregate demand जो है aggregate Supply से कम है, तो इसको क्या बोलेंगे? AD is smaller than AS, यानी कि डेफिशिएंट डिमांड, डेफिशिएंट डिमांड। तो स्टूडेंट्स आई होप that कि आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर इसको हम लोग ग्राफ में बताएं, जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, तो आप लोग इस तरह से इसको शो करेंगे। इस तरह से आप इसको शो करेंगे, जहां पर ये हो गया इनकम और यहाँ पे हम बोल सकते हैं aggregate demand इज और aggregate Supply. सी और आई हम लोग बता देते हैं, सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट एस और आई। aggregate Supply जो है वो बनती है 45 डिग्री पे, इसके बारे में हम पहले डिस्कशन कर चुके हैं। और aggregate demand जो बनता है वो इस तरह से बनता है, इसको सी प्लस आई बोलते हैं। और इन्वेस्टमेंट आपका कांस्टेंट यानी कि parallel to X axis investment बनता है। सेव आपका नीचे से बनेगा, तो आपने ध्यान रखना है, मैंने कहा था इस लाइन को और इनके क्रॉस की लाइन को आपने एकदम इक्वल रखना है।
इस तरह से ये हो गया आपका सेविंग्स। तो इस तरह का आपका ग्राफ बनेगा, जिसमें कि आप लोग ये देख सकते हैं कि यहाँ पर aggregate demand की शॉर्टेज है, इस वाले पॉइंट में aggregate demand की शॉर्टेज दिख रही है। तो इस वाले पॉइंट को क्या बोलेंगे, ये वाले पॉइंट को क्या बोलेंगे, इस वाले पार्ट को क्या बोलेंगे, AD is smaller than AS, और इस वाले पार्ट को क्या बोलेंगे, यहाँ पर क्या हो रहा है, AD is greater than AS। तो यहाँ पर इसको बोलेंगे डेफिशिएंट डिमांड और इसको बोलेंगे एक्सेस डिमांड। होप that कि आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। आ, मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, उसमें हम लोग बात करेंगे इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की। तो तब तक के लिए बाय बाय।